हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं second grade maths के लिए जो है दोस्तों मैं आप लोगों के साथ में वीडियोस आप लोगों के लिए ला रहा हूं। और इसके अंतर्गत हमारा जो है दोस्तों ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड का फर्स्ट टॉपिक एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा जो है चल रहा था। और एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा के अंदर अगर हम बात करें तो हमने group, normal group, sub group, इन सभी के बारे में जो है बात कर ली थी। कोटेशन जो क्वोशेंट ग्रुप होता है उसके बारे में भी हमने बात कर ली थी। आज हमारा ये वीडियो रहने वाला है परमुटेशन ग्रुप के ऊपर। ठीक है दोस्तों, तो आज हम समझने जा रहे हैं किसको, परमुटेशन ग्रुप को। कि ये परमुटेशन ग्रुप जो है ये क्या होता है, इसकी क्या प्रॉपर्टीज होती है और इसके जो है क्वेश्चन आप लोगों से कैसे पूछे जाएंगे। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले आप लोग जो है दोस्तों टॉपिक डाल दीजिएगा परमुटेशन ग्रुप। क्या डालेंगे टॉपिक? Permutation group. चलिए तो आप लिख लीजिए दोस्तों परमुटेशन, ठीक है, परमुटेशन ग्रुप, परमुटेशन ग्रुप। अब बात करते हैं इस परमुटेशन ग्रुप के बारे में कि ये क्या होता है। अब परमुटेशन ग्रुप की बात करें दोस्तों तो इसके अंदर हम जो है नॉन एबेलियन ग्रुप्स की बात करते हैं और वो भी एक स्पेशल टाइप के नॉन एबेलियन ग्रुप्स होंगे। क्या होंगे? नॉन एबेलियन ग्रुप्स होंगे और उसमें भी कुछ स्पेशल टाइप्स के नॉन एबेलियन ग्रुप जो होते हैं उनके बारे में बात करेंगे, क्योंकि इस टाइप ये जो नॉन एबेलियन ग्रुप्स है उन्हीं में से कुछ स्पेशल टाइप है जो परमुटेशन ग्रुप कहलाएंगे। और परमुटेशन ग्रुप की अगर हम जो है दोस्तों विशेषता देखें या एक जो हम कह सकते हैं कि इसकी प्रॉपर्टीज देखें तो वो ये होती है कि इसके जो एलिमेंट्स होंगे वो बाइजेक्टिव फंक्शन होंगे। क्या होंगे? बाइजेक्टिव फंक्शन होंगे। बाइजेक्टिव फंक्शन क्या होते हैं और आपका इंजेक्टिव फंक्शन क्या होता है, सर्जेक्शन फंक्शन क्या होते हैं, वन वन क्या होता है, ऑन टू क्या होता है, ये चीज मैं आप लोगों को set relation and function topic के अंदर पढ़ाऊंगा। अगर आपको अभी से ही पूरी डिटेल जानने की इच्छा है तो आप 1st Grade के वीडियो जाकर के देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं बाइजेक्टिव फंक्शन की। तो बाइजेक्टिव फंक्शन वे होते हैं जो वन वन भी हो और आपका साथ में ऑन टू भी हो। ठीक है, अब हम जो है वन वन क्या होता है, ऑन टू क्या होता है, ये जब हम डेफिनेशन लिखेंगे तब ही साथ में समझ लेंगे। अब मैं आपको बता दूं दोस्तों, परमुटेशन जो है उसको आप ट्रांसफॉर्मेशन भी कह सकते हो। क्या कह सकते हो? ट्रांसफॉर्मेशन भी कह सकते हो। और ट्रांसफॉर्मेशन में से ही हम जो है परमुटेशन की डेफिनेशन निकालेंगे। तो सबसे पहले आप लिखिए दोस्तों परमुटेशन ग्रुप के अंदर किसके बारे में, तो ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में। चलिए दोस्तों, तो हम लिखेंगे ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। चलिए अब ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है, तो ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है आपके एक सेट आपने ए ले लिया और वो क्या होगा दोस्तों, बाइजेक्शन होगा, यानी बाइजेक्टिव होगा ए से ए के लिए। समझ में आई बात? क्या होगा, ए से ए के लिए, यानी खुद से खुद के लिए ही जो एलिमेंट होंगे या जो सेट होगा वो क्या होगा, बाइजेक्टिव होगा। तो आप लिखिए definition, a transformation of a set, a transformation of a set A is a bijection, bijection from A to A, A to A. इसका मतलब क्या हुआ, that means itself, itself does a function, a function f defined, defined on A is a transformation, transformation, transformation of A. A आप डेफिनेशन लिखिए, फिर आपको सब समझा दिया जाएगा, जैसे हम पीछे वीडियो में समझते आए हुए हैं वैसे ही। If f A to A, that means, इसका मतलब क्या हुआ, आप लोगों को पता होगा कि जो आपके फंक्शन के अंदर ये होती है डोमेन, ये होती है रेंज। तो आप यहाँ पर रेंज ऑफ एफ, यहाँ पर जो है दोस्तों बेसिकली इस ग्रुप के अंदर हम फंक्शंस के ऊपर बात करने वाले हैं। ऑब्टेन्ड, ऑब्टेन्ड इन ए, ठीक है। एंड सेकंड प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी, तो सेकंड हो जाएगा कि F is an इंजेक्शन। क्या? इंजेक्शन। तो आप सभी लोगों ने कोरोना का इंजेक्शन लगाया है? नहीं लगाया है तो लगवाइए, क्योंकि परमुटेशन ग्रुप तभी समझ में आएगा जब आपको ये बात पता हो कि फंक्शन इंजेक्शन है या फिर क्या है। समझ में आ गई? इंजेक्शन है या फिर आपका मैनी वन है, क्योंकि इंजेक्शन का मतलब ही होता है वन वन मैप। ठीक है, मैप का मतलब भी फंक्शन ही है। ये चीज़ें जो है दोस्तों आपको अगर set relation and function topic अच्छे से पढ़ रखा है तो क्लियर हो जाएगी, और आपको जो है अभी के अभी क्लियर करनी है तो आप जा कर के पहले 1st Grade के लेक्चर जो चल रहे हैं उनको देख लीजिए, वहाँ से क्लियर होगी। और एफ इज सर्जेक्शन, क्या? सर्जेक्शन। और सर्जेक्शन का मतलब हुआ कि आपका एन ऑन टू मैप। कैसा मैप? On to function. कहने का मतलब क्या है कि आप जो है दोस्तों एक फंक्शन लेंगे, क्या होगा? परमुटेशन ग्रुप का मतलब होता है आपके पास एक फंक्शन है और वो फंक्शन अगर बाइजेक्शन है, क्या है? बाइजेक्शन। बाइजेक्शन का मतलब है कि वो आपका क्या हो, इंजेक्शन भी हो और आपका वो ही फंक्शन सर्जेक्शन भी हो, तब आपका फंक्शन जो है वो बाइजेक्शन कहलाता है। ठीक है, बाइजेक्शन का मतलब होता है कि आपका एक वैल्यू डालने पर एक ही वैल्यू मिले, साथ ही साथ हर एलिमेंट की कुछ न कुछ वैल्यू हो। ठीक है, ये चीज़ें अभी आगे जब मैं एग्जांपल लूंगा तो अच्छे से क्लियर होगी। अभी केवल ट्रांसफॉर्मेशन की डेफिनेशन लिख लीजिए, क्योंकि डेफिनेशन लिख ली तो डेफिनेशन से हमें धीरे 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 सब समझ में आता जाएगा। ठीक है, चलिए दोस्तों अब ट्रांसफॉर्मेशन के बाद में हम बात करते हैं परमुटेशन की, कि ये परमुटेशन क्या है। तो अब लिखिए आप परमुटेशन। अब ये परमुटेशन क्या है दोस्तों? तो परमुटेशन का मतलब होता है कि a transformation, a transformation of a, of a finite set, finite set, finite set S is called a permutation is called a permutation. ठीक है, तो a transformation of a finite set. Transformation क्या था वो पीछे समझा दिया गया। अब फाइनाइट सेट का अगर आप ट्रांसफॉर्मेशन निकाल रहे हो तो उसको हम कहते हैं परमुटेशन ऑन एस। ठीक है, उसको क्या कहते हैं? परमुटेशन ऑन एस। और इसका मतलब यानी कि that means a permutation, a permutation is a bijection. Permutation is a bijection on a finite set, on a finite set S. इसका मतलब क्या हुआ? परमुटेशन क्या है? एक बाइजेक्शन है किसके ऊपर? एक फाइनाइट सेट एस के ऊपर। तो परमुटेशन का मतलब होता है a transformation of a finite set S. Finite set S का जो ट्रांसफॉर्मेशन है उसको आप कहते हैं परमुटेशन। समझ में आ गई बात? अब इस परमुटेशन को जो है आप कैसे डिनोट करते हो, तो हम इसका क्या लिखने जा रहे हैं? नोटेशन लिखने जा रहे हैं। तो अब आप लिखेंगे नोटेशन। क्या लिखेंगे? नोटेशन। और नोटेशन जो है वो किस टाइप का लिखवा रहा हूं, तो वो मैं आपको लिखवा रहा हूं टू रो नोटेशन। कैसा रो? टू रो नोटेशन आपको जो है मैं लिखवाने जा रहा हूं। अब टू रो नोटेशन होता क्या है, यानी कि आप परमुटेशन को कैसे डिनोट करोगे, कैसे नोटेशन दिखाओगे। तो let A is equal to A one, A two, A three up to A N element है ए के अंदर, be a finite, be a finite set of n distinct, distinct elements, distinct element. Let A जो है आपका सेट दे दिया एलिमेंट्स का A one, A two, A three, A N तक, बी अ फाइनाइट सेट। ये जो है एन है ये एक फाइनाइट नंबर तक है, तो ये क्या है? Finite set of n distinct elements. N distinct element का ये क्या है? एक फाइनाइट सेट है। तो आप जो है इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो आप इसको रिप्रेजेंट करेंगे एफ इज इक्वल टू, आप लिखेंगे ऊपर तो लिखेंगे element A one, A two, A three और ए एन तक। समझ में आ गई बात?
और इसके जो सेकेंड रो होगी उसके अंदर आप लिखेंगे F of A one, F of A two, F of A three, यानी जो एलिमेंट है उस एलिमेंट को अगर उस फंक्शन में पुट कर दिया जाए तो क्या वैल्यू देगा, उन दोनों को मिला करके आप जो है ऐसे टू रो नोटेशन करोगे। किसका? परमुटेशन ग्रुप का। समझ में आ गई बात? ठीक है, मुझे लगता है आप लोगों को ये बात क्लियर हो चुकी होगी। अब मैं जो है इसको एग्जाम्पल से समझा देता हूँ आपको कि आप कैसे लिखेंगे इसको। तो हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं ताकि आपका क्लियर हो जाए, किसी प्रकार का डाउट नहीं रहे। तो आप लिखिए एग्जाम्पल। अब एग्जाम्पल है आप लोगों के लिए a function, a function f is defined, a function f is defined on the set, on the set. और जो सेट है वो किसके ऊपर है, तो वन टू थ्री फोर के ऊपर जो है आपके कोई फंक्शन है वो डिफाइंड है। किसके ऊपर डिफाइंड है? वन टू थ्री फोर के ऊपर। और कैसे डिफाइंड है, तो एज फॉलोज, एज फॉलोज यानी जैसे दे रखा है। और क्या दे रखा है कि एफ ऑफ वन की वैल्यू जो है वो है आपके टू, एफ ऑफ टू की वैल्यू जो है वो है थ्री, एफ ऑफ थ्री की वैल्यू जो है वो है फोर, और एफ ऑफ फोर की वैल्यू जो है वो है वन। समझ में आ गई बात? क्या था क्वेश्चन? तो देखिए क्वेश्चन है कि a function f is defined on the set. एक फंक्शन है जो सेट वन टू थ्री फोर के ऊपर डिफाइंड है। कैसे डिफाइंड है? तो f जो भी फंक्शन है उसके अंदर जब आप x की वैल्यू या y की वैल्यू जो वन पुट करोगे तो ये देगा आपको टू, टू पुट करने पर थ्री, थ्री पुट करने पर फोर, थ्री, फोर पुट करने पर वन। तो अगर आपको लिखना है इसको तो आप ऐसे लिखेंगे f is equal to, ऊपर लिखेंगे एलिमेंट कौन से, सेट वाले कौन कौन से हैं, तो वन टू थ्री फोर, ठीक है। और अब वन के ऊपर वैल्यू क्या दे रहा है, तो टू, तो यहाँ लिखेंगे टू, टू के ऊपर क्या वैल्यू दे रहा है, थ्री, थ्री के ऊपर क्या वैल्यू दे रहा है, फोर, फोर के ऊपर क्या वैल्यू दे रहा है, वन। तो ये हो गया आपका एक जो है परमुटेशन ग्रुप को रिप्रेजेंट करने का तरीका। समझ में आ गई बात? क्लियर हो गया दोस्तों? किसी प्रकार का कोई डाउट है क्या? तो आपको ये समझ में आ गया कि ट्रांसफॉर्मेशन क्या है, फिर आपको ये समझ में आ गया होगा परमुटेशन ग्रुप होता क्या है, और फिर इसको नोटेशन कैसे किया जाता है वो भी मैंने आपको बता दिया। अब हम बात करते हैं इक्विवेलेंसी की, यानी कि इक्वलिटी ऑफ टॉपिक क्या है, Equality of two permutation, equality of two permutation, ठीक है। तो दो जो है परमुटेशन आपके इक्वल कब होंगे इसके बारे में हम बात करेंगे अब। तो परमुटेशंस जो है दोस्तों दोनों इक्वल कब हो सकते हैं, ये दो तभी इक्वल हो सकते हैं जब आपका एक कोई वैल्यू हो, एक एलिमेंट ए है और उसको दो फंक्शंस में पुट किया जाए और वैल्यू सेम आ जाए, तब हम ऐसे परमुटेशन को इक्वल कहते हैं, ठीक है। दोस्तों थोड़ा सा बीमार हुआ, आप लोग जानते ही होंगे ये चीज़ें, दो तीन दिन से चल रहा हूँ। तो देखिए टू परमुटेशंस, तो थोड़ा सा डिस्टर्ब होए तो एडजस्टमेंट करना। Two permutation F and G, two permutations F and G, F and G जो है दो परमुटेशंस है ऑन एस आर इक्वल। दो परमुटेशन है एफ और जी, किसके ऊपर, एस के ऊपर, और वो इक्वल होंगे कब, if F of A is equal to G of A. समझ में आ गई बात। और यहाँ पर ए का मतलब है जो सेट है उसका एक एलिमेंट होगा, यानी ए जो है वो आपका किसमें बिलोंग करेगा, एस के अंदर बिलोंग करेगा। समझ में आ गई बात, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ चुकी होगी कि कोई एक सेट में से आप जो है एलिमेंट लेंगे, उसको दो परमुटेशन के अंदर पुट कर देंगे, अगर दोनों परमुटेशन से वैल्यू इक्वल आ रही है तो आप उन दोनों परमुटेशंस को क्या कहेंगे, इक्वल कहेंगे। इसका आपको मैं एग्जाम्पल दिखाता हूं, तो आप लिखिए एग्जाम्पल। एग्जाम्पल है दोस्तों आपके कि एक परमुटेशन दे दिया वन टू थ्री फोर, ठीक है, और वैल्यू आ रही है टू थ्री फोर वन जो हमने पीछे लिया था, ठीक। अब ये जो है दोस्तों किसके इक्वल होगा, तो ये जो है आपके किसके इक्वल होगा, देखो अगर हम इसको लिखें टू फोर थ्री वन, ठीक है, अलग भाई इसका ऑर्डर चेंज कर दिया तो ये तो परमुटेशन तो अलग हो गया। अब देखो तो टू फोर थ्री वन, अब टू के ऊपर वैल्यू कितनी आ रही है, यहाँ भी थ्री आ रही है, फोर पे वन, थ्री पे फोर, वन पे टू। तो बताइए ये और ये इक्वल है क्या, हाँ इक्वल है। क्यों, वन के ऊपर टू वैल्यू थी, हाँ वन के ऊपर टू है, टू के ऊपर थ्री है, टू के ऊपर थ्री है, थ्री के ऊपर फोर है, थ्री के ऊपर फोर है, फोर के ऊपर वन है, फोर के ऊपर वन है। ऐसे ही और हम कौन सा परमुटेशन बना सकते हैं, तो और बना सकते हैं थ्री वन फोर टू।
अब देखो थ्री के ऊपर फोर, वन के ऊपर टू, फोर के ऊपर थ्री, सॉरी फोर के ऊपर वन, फोर के ऊपर वन और टू के ऊपर थ्री। देखिए वन के ऊपर टू, हाँ वन के ऊपर टू, टू के ऊपर थ्री, टू के ऊपर थ्री, थ्री के ऊपर फोर, थ्री के ऊपर फोर, फोर के ऊपर वन, फोर के ऊपर वन। ऐसे ही देखिए टू पर थ्री, टू पर थ्री, फोर पर वन, फोर पर वन, थ्री पर फोर, थ्री पर फोर, वन पर टू, वन पर टू। तो ये सभी जो तीनों परमुटेशंस है, ये तीनों के तीनों परमुटेशन क्या है आपके, इक्वल है। समझ में आ गई बात? तो अगर जो है आपसे पूछा जाए कि दो परमुटेशंस दे रखे हैं वो इक्वल है या नहीं है, तो आप क्या चेक करेंगे कि सेम एलिमेंट्स के लिए क्या दोनों के दोनों परमुटेशंस सेम वैल्यू दे रहे हैं। अगर दे रहे हैं तो वो आपका इक्वल हो जाएंगे। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है आपके आइडेंटिटी परमुटेशन। क्या? Identity permutation, identity permutation. अब ये आइडेंटिटी परमुटेशन क्या होता है? तो आइडेंटिटी परमुटेशन का मतलब है दोस्तों ऐसा परमुटेशन जो है अपने प्रत्येक एलिमेंट को उसी सेट में से डिफाइन कर दे। मतलब प्रत्येक की जो जैसे आपका ए फंक्शन है उसके अंदर आपने ए पुट करा तो वापस से ए ही आ जाए। समझ में आई बात? तो उसको हम जो है क्या कहेंगे, आपका आइडेंटिटी परमुटेशन कहेंगे। चलिए तो आप इसकी भी डेफिनेशन लिख लीजिए, the permutation, the permutation, the permutation which maps every element, which maps every element of a set, of a set to itself, to itself is called, is called identity element. क्या कहते हैं उसको? आइडेंटिटी परमुटेशन, सॉरी एलिमेंट नहीं परमुटेशन। ठीक है, तो आइडेंटिटी परमुटेशन क्या होगा? द परमुटेशन विच मैप्स, यानी वो क्या करेगा, प्रत्येक एलिमेंट को अपने सेट में से ही क्या कर देगा, क्या कर देगा दोस्तों, मैप कर देगा। ठीक है, कैसे करेगा वो देखिए मैं अभी बता रहा हूं इधर, तो आपको और समझ आएगा। इसको डिनोट किससे किया जाता है, तो लिख लीजिए denoted by denoted by I, जैसा कि पीछे आपको पता ही है, सब जगह दिखाया है। अब इसका एग्जाम्पल के रूप में आप लिख सकते हैं कि if set ए, कोई भी एक सेट ए है और उसके एलिमेंट्स है A one, A two, A three, up to आपने ले लिया ए एन, ठीक है। तो आपको अब जो है आई ए यानी कि आपका आइडेंटिटी परमुटेशन अगर इसका बनाना है तो वो होगा A one, A two, A three up to A N. और यहाँ क्या हो जाएगा, तो ए वन के लिए ए वन ही आना चाहिए, ए टू के लिए ए टू ही आना चाहिए, ए थ्री के लिए ए थ्री ही और ए एन के लिए ए एन ही। तब आप जो है इस परमुटेशन को क्या कहोगे, आइडेंटिटी परमुटेशन कहोगे। समझ में आ गई बात, क्लियर हो गया। किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा, आपका डाउट क्लियर कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप बोलिए दोस्तों कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं। हम एक बार इसको रिवाइज करते हैं, फिर हम बढ़ते हैं आगे। हम पढ़ रहे हैं परमुटेशन ग्रुप के बारे में। परमुटेशन ग्रुप में मैंने आपको बताया सबसे पहले कि आपका ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है। तो ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है कोई एक सेट ए है जो बाइजेक्शन होना चाहिए, यानी ए से ए के लिए वो डिफाइंड होना चाहिए। तो उसके लिए मैंने आपको बता दिया। फिर आपको जो है ट्रांसफॉर्मेशन की तीन शर्तें बता दी कि एक तो वो क्या होना चाहिए, रेंज जो है एफ, जो भी फंक्शन है उसकी रेंज जो होगी वो किस में होनी चाहिए, उसकी डोमेन में ही होनी चाहिए। दूसरी चीज़ वो इंजेक्शन होना चाहिए, तीसरी चीज़ वो सर्जेक्शन होना चाहिए। और जो फंक्शन इंजेक्शन और सर्जेक्शन दोनों होगा वो आपका क्या कहलाता है, बाइजेक्शन कहलाता है। फिर मैंने समझाया कि परमुटेशन क्या होता है। तो परमुटेशन का मतलब होता है परमुटेशन का मतलब होता है कि a transformation of a finite set S is called a permutation on S, यानी कि फाइनाइट सेट का जो ट्रांसफॉर्मेशन होगा उसको ही हम क्या कह देंगे, परमुटेशन कह देंगे। और उसका नोटेशन क्या होता है, तो नोटेशन होता है ऊपर आप जो है सेट की वैल्यूज लिख देंगे जो भी एलिमेंट्स है उनको, और नीचे उस सेट की जो भी एलिमेंट्स है उनको पुट करने पर फंक्शन क्या वैल्यू दे रहा है वो पुट करेंगे, ठीक। फिर हमने एक एग्जाम्पल देख लिया कि ये ऐसे जो है आप इस परमुटेशन को डिनोट करेंगे। फिर इक्वलिटी ऑफ टू परमुटेशन कब होगी, जब आप एक ही एलिमेंट को दो फंक्शन में पुट करें और दोनों वैल्यू इक्वल आ जाए, ठीक। उसका भी एग्जाम्पल देख लिया। आइडेंटिटी परमुटेशन क्या होता है, तो आइडेंटिटी परमुटेशन का मतलब है ऐसा permutation which maps every element of set to itself, यानी उसका प्रत्येक एलिमेंट अपने ही सेट में से जो है क्या हो दोस्तों, मैप कर रहा हो। और उसका एग्जाम्पल भी मैंने आपके सामने रख दिया।
अब हम जो है दोस्तों एक दो एग्जाम्पल्स करेंगे ताकि आप लोगों को और क्लियर हो जाए। तो ये है आपके सामने पहला एग्जाम्पल कि लेट ए कोई एक सेट है और उस सेट के एलिमेंट है जीरो वन टू थ्री, ठीक है, zero one two three and function जो है वो ए टू ए डिफाइंड है, जहां पर आपके पास में फंक्शन क्या है तो f x is equal to है एक्स मॉडुलो फोर टू, क्या है, एक्स मॉडुलो फोर टू है। तो अब सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को पता है कि अगर हमें परमुटेशन लिखना है तो हम क्या करेंगे, f equal to element zero one two three, ठीक है। इस जीरो का मतलब है एफ ऑफ जीरो लिखेंगे यहाँ, वन का मतलब एफ ऑफ वन, टू का मतलब एफ ऑफ टू और थ्री का मतलब एफ ऑफ थ्री लिखेंगे, ठीक है, ये तो पता है आपको। अब एफ ऑफ जीरो क्या होगा, तो देखिए अगर आपके पास एफ ऑफ एक्स जो है वो है एक्स मॉडुलो फोर टू, तो जीरो का मतलब हुआ जीरो मॉडुलो फोर टू, ठीक है। फिर वन का मतलब क्या हुआ, one modulo four two. F of two का मतलब क्या हुआ, टू मॉडुलो फोर टू, और एफ ऑफ थ्री का मतलब क्या हुआ, थ्री मॉडुलो फोर टू। समझ में आ गई बात। और अब जो है दोस्तों ये क्या वैल्यूज देंगे ये आपको कब पता चलेगा, जब आपको ये पता हो कि मॉडुलो फोर जो है वो सॉल्व होकर के क्या आता है। तो आपको पता होगा दोस्तों, मैंने बताया था जब आप मॉडुलो फोर एडिशन वाला है, मतलब आपका जो एडिशन मॉडुलो चल रहा है, ये तो एडिशन मॉडुलो में क्या करते हैं, ए प्लस बी करते हैं। ए प्लस बी कितना आ रहा है, जीरो प्लस टू, टू आ रहा है। तो टू इस फोर से बड़ा है क्या, नहीं, छोटा है, तो छोटा है तो डायरेक्ट टू ही लिख दो। मतलब जब आपके इस मॉडुलो के जो सब्सक्रिप्शन में नंबर है, यानी जितने मॉडुलो है, ये मॉडुलो फोर है, तो फोर से ए प्लस बी अगर जो है ज़्यादा आ जाता तो, तो आप क्या करते, उसका डिवाइड करते, और कम आ रहा है तो आप एज it is लिखेंगे। वन प्लस टू कितना है, थ्री, थ्री छोटा है या बड़ा है, तो थ्री छोटा है फोर से, तो डायरेक्ट थ्री लिख दीजिए। Two plus two four, four और फोर इसके इक्वल आ गया, यानी आप फोर का फोर में डिवाइड करेंगे, डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, वन और जीरो। भाई वन तो आ जाएगा क्या आपका भागफल, और जीरो जो है वो आ जाएगा आपके क्या दोस्तों, क्या आ जाएगा शेषफल। तो शेषफल ही यहाँ लिखते हैं हम, रिमाइंडर ही लिखते हैं, तो ये आया जीरो। और जब थ्री टू फाइव हो जाएगा, फाइव में फोर का भाग देंगे तो आएगा रिमाइंडर वन।
तो इन सब की वैल्यूज आ गई। इसका मतलब ये परमुटेशन क्या बनेगा, ये परमुटेशन बनेगा जीरो वन टू थ्री, और जीरो पर क्या वैल्यू आई टू, वन पर क्या वैल्यू आई थ्री, टू पर क्या वैल्यू आई जीरो, थ्री पर क्या वैल्यू आई वन। समझ में आ गई बात? तो ये बताइए कि ये क्या एक परमुटेशन है? क्या ये एक परमुटेशन है? हाँ, तो F is, F is a permutation, F is a permutation on A. तो ये क्या हो गया आपका एफ, ए के ऊपर एक परमुटेशन हो गया। समझ में आ गई बात, क्लियर हो गया आपको? किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप जो है कमेंट कर देना दोस्तों, आप लोगों को बता दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अब हम जो है दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के अंदर पढ़ेंगे product and composite of permutation, और उसके बाद जो आपका ग्रुप ऑफ परमुटेशन होता है, फिर परमुटेशन जो है इसकी ऑर्डर वगैरह, इन सब की इसकी प्रॉपर्टीज, थ्योरम जो है उनको, और उसके बाद आपका ये भी जो है दोस्तों कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम, हम आगे बढ़ने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।